नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 3 मई 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। आज के editorials as expected election result से भरे हुए हैं। सब Election रिजल्ट ही आ रखे हैं। चार आर्टिकल्स मैं यहाँ पे शॉर्टलिस्ट कर रहा हूँ। वैसे देखिए लगभग छह आर्टिकल्स छपे हैं यहाँ पे, इसमें से चार आर्टिकल्स मैं शॉर्टलिस्ट कर रहा हूँ। एक Tamilnadu पे है, एक Kerala पे है, एक Bengal पे है, एक Assam पे है। मुझे लगा कि भाई चार अलग-अलग स्टेट्स के रिजल्ट्स हैं, वैसे तो ज़्यादा के हैं, तो कम से कम चार अलग-अलग स्टेट्स की बात की जाए यहाँ पे। तो पहला article with respect to future of Tamilnadu and India, दूसरा article with respect to Bengal's mandate, फिर इसके बाद करा जाए तीसरा आर्टिकल तो कंपैशनेट गवर्नमेंट इन Kerala, और चौथा आर्टिकल Assam की पॉलिटिकल थिंकिंग में जो शिफ्ट है उसके बाद। थोड़ा सा अपना माइंडसेट इन आर्टिकल्स को सुनते वक्त खुला हुआ रखिएगा। रीजन बीइंग कि जब पॉलिटिक्स की बात होती है तो बातें अच्छी नहीं होती हैं। किसी ना किसी पॉलिटिक्स, पॉलिटिकल पार्टी की बुराई होगी धर्म के आधार पे, कास्ट के आधार पे, किसी का आप कह सकते हो कि आप मतलब प्रेस किया जाएगा। तो यहाँ पे जो पार्टीज जीती हैं उनको प्रेस किया जा रहा है और जो पार्टी हारी है कहीं ना कहीं उसके अपोजिशन में बात की जा रही है। ठीक है, हालांकि ये पॉइंट्स बहुत हद तक आप कह सकते हो कि कंट्रोवर्शियल भी हो सकते हैं। हालांकि हम लोग अब ये सारी बातें कर ही रहे हैं बड़े दिनों से, तो इतना तो अब लोग आप भी समझने लगे होंगे। तो पहले हम mirror to the future of Tamilnadu and India, यहाँ पे द्रविड़ मुनेत्र कज़गम जीत गई और बम्पर तरीके से जीती है भाई। 217 अत्रह लगभग द्रविड़ मुनेत्र कज़गम लेके गई है और 70 के लगभग आपके बीजेपी के हैं। अगर आप बात करो अन्ना, ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कज़गम की, इसके लिए जीतना बहुत मुश्किल था। दो बार से लगातार ए आई ए डी एम के की सरकार थी, ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुनेत्र कज़गम की सरकार थी, और उसके बाद उसका फिर से जीत पाना इसलिए भी मुश्किल था क्योंकि जो उनकी स्ट्रांग पर्सनालिटी थी जयललिता जी, उनकी मृत्यु हो चुकी है। और Tamilnadu में आइडेंटिटी बेस्ड पॉलिटिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब एम जी रामचंद्रन साहब थे, जब करुणानिधि साहब थे, जब जयललिता जी थी, तो उस समय पे इनकी ही आइडेंटिटी पे इलेक्शन जीते जाते थे। लेकिन आज की डेट में जब ये नहीं है तो आइडेंटिटी बेस्ड पॉलिटिक्स यहाँ पे नहीं हो रही है, आपके काम के बेसिस पे और कहीं ना कहीं द्रविडियन फैक्टर के बेसिस पे पॉलिटिक्स हो रही है। अब अगर आप बात करो इस पूरे ये जो पॉलिटिकल सिनारियो हुआ है अभी, जिस तरीके से आप यहाँ पे डीएमके जीत के आई है, कौन से सर्कमस्टांसेस के अंदर द्रविड़ मुनेत्र कज़गम जीती है और ये Tamilnadu के लिए और इंडिया दोनों के लिए कैसे अच्छा है, तो इसको बेसिकली Tamilnadu और इंडिया का रेफरेंडम बता रहे हैं और उस रेफरेंडम पे Tamilnadu और इंडिया के हित की बात कर रहे हैं। यहाँ पे बात कौन कर रहा है, तो कलैरे सारन जी ए, कलैरे सारन ए, ये Madras institute of developmental studies Chennai के साथ इन्वॉल्व है। विघ्नेश कार्तिक के आर, ये डॉक्टोरल रिसर्चर हैं Kings India Institute King's College London में। M Vijay Bhaskar Madras institute of developmental studies Chennai से साथ ये इन्वॉल्व है। तो ये क्या बोल रहे हैं, इनका सुनिए।
इनका कहना यह है कि at the state level election foregrounded three fundamentalisms. Basically जब इलेक्शन हो रहे थे Tamilnadu में तो तीन फंडामेंटलिज्म पे ध्यान ले जाने की कोशिश की गई। पहला रिलीजियस फंडामेंटलिज्म, दूसरा लैंग्वेज फंडामेंटलिज्म, तीसरा कास्ट फंडामेंटलिज्म। रिलीजियस फंडामेंटलिज्म किसको प्रोपोगेट करने का इल्जाम लगाया जा रहा है? तो भारतीय जनता पार्टी के ऊपर। लैंग्वेज फंडामेंटलिज्म किसके ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है? तो कुछ तमिल नेशनलिस्ट हैं जिनको एग्जाम्पलीफाई किया नाम तमिजार काटची एनटीके पार्टी। तो कुछ तमिल नेशनलिस्ट भाषा के आधार पर एनटीके पार्टी के जो हैं वो कहीं ना कहीं इस इलेक्शन को मोबिलाइज करने की कोशिश कर रहे थे। और कुछ इंटरमीडिएट कास्ट ग्रुप्स थे जो कि कहीं ना कहीं दलित मोबिलिटी की बात कर रहे थे। तो कास्ट के आधार पे, धर्म के आधार पे, भाषा के आधार पर पॉलिटी को बांट के वोट खींचने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है। लेकिन इनका ये बोलना है कि इन तीनों चीजों को हराते हुए ये जो डीएमके पार्टी है जीती है। और ये डीएमके पार्टी कौन सी आइडेंटिटी के बेसिस पे जीती है? ये द्रविडियन तमिल आइडेंटिटी के बेसिस पे जीती है, ऐसा यहाँ पे ऑथर बोल रहे हैं। बेसिकली डेवलपमेंटल ट्रेजेडी, ट्रेजेक्टरी को आगे लेके जाना, religious fundamentalism, caste fundamentalism, language fundamentalism को हराया है यहाँ पे डीएमके के कैंपेन ने। द्रविडियन तमिल आइडेंटिटी को डेवलपमेंट के साथ मिला के द्रविडियन पॉलिटिक्स को एक स्टेप आगे लेके गई है यहाँ पे डीएमके की जीत। ये बात यहाँ पे बोली जा रही है। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा सेल्फ प्रमोशन, वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया है, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं। Harshit Dwivedi Education मेरे चैनल के Playlist सेक्शन में जाइए, वहां पे आपको अलग-अलग टॉपिक्स की Playlist मिल जाएगी, जैसे लक्ष्मीकांत पॉलिटी की, स्पेक्ट्रम की मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीट हो चुका है, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स की वीडियोस बन रही हैं, सतीश चंद्रा की मिडिल हिस्ट्री की वीडियोस बन रही हैं। तो अगर आपको ये सारी वीडियोस हेल्प कर रही हैं, एनसीईआरटी 6 से 12 बन रही है, कुछ बन चुकी हैं, कुछ बाकी हैं, एनवायरमेंट इकोलॉजी की टेस्ट सीरीज है, ज्योग्राफी मॉडर्न हिस्ट्री की कुछ अलग से सीरीज भी है जो मैंने पहले बनाई थी। तो इन सब वीडियोस से अगर आपको फायदा मिल रहा है तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, अलग अलग प्रकार से आपसे जुड़ने की कोशिश करूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ और मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। आप फिर ऑथर यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई डीएमके के लिए जीतना यहाँ पे आसान नहीं था, बहुत सारे रोड़े आए हैं डीएमके के रास्ते में, जैसे फॉर एग्जाम्पल बीजेपी। अभी बीजेपी अगर आप देखो तो इलेक्टोरली Tamilnadu में कभी भी स्ट्रांग नहीं रहा है, लेकिन अगर आप देखो तो आइडियोलॉजिकली द्रविडियन मोबिलाइजेशन को बीजेपी ने यहाँ पे काउंटर करने की कोशिश की है। ठीक है, आप देखो कि डीएमए, डीएमके का जो रोल है इसको बहुत लंबे समय से टारगेट किया है बीजेपी ने। डीएमके का जो रोल है श्रीलंकन तमिल इशू में, अभी रिसेंटली बीजेपी ने एक वेल यात्रा करवाई थी to promote Murugan, a popular Tamil deity, to exploit the politics of Tamil nationalism. कुल मिला के यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि बीजेपी इस द्रविडियन पॉलिटिक्स को कमजोर करने की कोशिश कर रहा है और ये हमेशा से कर रहा है। जैसे कि डीएमके तमिल इशू को लेकर श्रीलंका के अगेंस्ट बोलता है तो इस चीज के अगेंस्ट बात करता है बीजेपी। बीजेपी बोलता है कि तमिल नेशनलिज्म ठीक है बट द्रविडियन नेशनलिज्म ये ठीक नहीं है।
तो यहाँ पे तमिल डीटी मुरुगन के ऑनर में वेल यात्रा करवा के तमिल नेशनलिज्म को मोबिलाइज करने की कोशिश की बीजेपी ने। बीजेपी तमिल नेशनलिज्म को ग्लोरियस हिंदू पास्ट के साथ जोड़ रहा है और द्रविडियन आइडेंटिटी को एक कॉलोनियल कंस्ट्रक्ट दिखाने की कोशिश कर रहा है। मतलब ये बताने की कोशिश कर रहा है कि भाई जो तमिल नेशनलिज्म है this is very much in synchronization with Hindu nationalism, और जो द्रविडियन आइडेंटिटी है ये कॉलोनियल मतलब अंग्रेजों के राज के समय से उभरी है। अब ऐसा ऑथर बोल रहे हैं कि बीजेपी दिखाने की कोशिश कर रही थी। हालांकि मैं आपको ये बता दूं कि ये बीजेपी के ऊपर बहुत बड़ा इल्जाम है, बीजेपी कभी भी इस बात को मानेगी नहीं। काफी कह सकते हैं सेंसिटिव स्टेटमेंट्स है ऑथर्स के द्वारा, बट ठीक है, अब द हिंदू में तो यही लिखा होगा ना भाई। अभी एंटी बीजेपी है, एंटी आप कह सकते हो कि राइट है ये पेपर, थोड़ा लेफ्टिस्ट एजेंडा को प्रमोट करता है, ऐसा बोला जाता है द हिंदू के लिए। हालांकि कुछ बैलेंस्ड आर्टिकल्स भी यहाँ पे छपते हैं, तो बीजेपी की तो भर भर की बुराई होगी। फिर भाई बीजेपी का सपोर्ट दिया है इस पूरे प्रोजेक्ट में एनटीके ने। एनटीके है नाम तमिझर काची। अगर आप बात करो तो बीजेपी और एनटीके ने मिलके द्रविडियन पार्टीज को तमिल आइडेंटिटी के अगेंस्ट दिखाया, तमिलनेस को हिंदुआइज करने की कोशिश की, ऐसा यहाँ पे इल्जाम लगा रहा है। हिंदुआइज तमिलनेस करने की कोशिश की है बीजेपी ने और एनटीके ने मिलके, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। कुल मिला के तमिल आइडेंटिटी को कास्ट लीनेज के थ्रू ढूंढने की कोशिश की जा रही है, और ये जो द्रविडियन पार्टीज है ना, इनको कहीं ना कहीं नॉन तमिल ओरिजिन का दिखाया जा रहा है। कुल मिला के बोलना यह है कि देखिए, द्रविडियन मतलब कि पूरा का पूरा साउथ इंडिया का रीजन, और तमिल आइडेंटिटी और द्रविडियन आइडेंटिटी अलग हो जाएगी, क्योंकि Tamilnadu में सिर्फ तमिल लीडर्स हो जाएंगे। और आपको पता है कि जो साउथ की बड़ी-बड़ी पार्टीज, इनके जो लीडर्स रहे हैं ना, वो कहीं ना कहीं नॉन तमिल भी रहे हैं। तो यही करने की कोशिश कर रहा है बीजेपी। समझिए, यहाँ पे तमिलियन और द्रविडियन में फर्क है। तमिलियन मतलब आप Tamilnadu के हो, द्रविडियन मतलब कि आप साउथ इंडिया के हो बट Tamilnadu के नहीं हो। तो करुणानिधि जी के ऊपर बोला जाता है कि भाई ये तेलुगु हैं, he is not Tamilian. MGR के ऊपर भी ये बोला जाता था। तो इस प्रकार की चीजों का फायदा उठा के जो आउटसाइडर पार्टीज हैं, जैसे कि बीजेपी, ऑथर ऐसा बोल रहे हैं कि उन्होंने ये पूरी कोशिश की कि द्रविडियन आइडेंटिटी को हटाओ, तमिलियन आइडेंटिटी को आगे लेके जाओ, और तमिलियन आइडेंटिटी को भी कुछ आगे ऐसे लेके जाओ कि हिंदू तमिलियन आइडेंटिटी को मिला दो और द्रविडियन तमिल आइडेंटिटी को बैकग्राउंड में ले जाओ। अब इससे होगा क्या? इससे होगा ये कि वो लीडर्स जो कहीं ना कहीं दूसरे नॉन तमिलियन माने जाते हैं, उसके प्रति लोगों का जो झुकाव है वो हट जाएगा। दूसरी चीज, द्रविडियन तमिल में सारे सेक्शंस ऑफ द सोसाइटी आ जाती हैं, जिसमें आपके मुस्लिम्स और बाकी धर्म के लोग भी आ जाते हैं। हिंदू तमिल में केवल हिंदू धर्म के लोग और जो तमिल है वो आते हैं, तो नॉन हिंदूज यहाँ पे इंक्लूड नहीं होते। तो इस प्रकार से बीजेपी के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है कि वो पॉलिटिक्स को आप कह सकते हो सेग्रीगेट करने की कोशिश कर रही है। आप कहते हो ना कि पॉलिटिसाइज करने की कोशिश कर रही है, सोसाइटी को फ्रेगमेंट करने की कोशिश कर रही है, ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। तो ये तो हो गया धर्म का मुद्दा, द्रविडियन पॉलिटिक्स को बैकग्राउंड में लेके जाना है, हिंदुआइज्ड तमिल नेशनलिज्म को आगे लेके आना है, ऐसा बीजेपी के ऊपर इल्जाम लगाया है ऑथर्स ने। फिर कास्ट फैक्टर की बात की जाए तो भाई कास्ट फैक्टर को भी ये जो रूलिंग पार्टी थी ए आई ए डी एम के, इसने आगे उठाने की बहुत कोशिश की। इनके जो चीफ मिनिस्टर थे एदापद्दी के पलानीस्वामी, तो पलानीस्वामी अपने आप को हमेशा लीडर दिखाने की कोशिश करते थे। एक कास्ट जिसका नाम है कोंगू वेलेला गौंदार, ठीक है भाई। तो ये जो कोंगू वेलेला गौंदार नाम की जो कास्ट है तमिलनाडु में, ये न्यूमेरिकली ज्यादा है, तो कहीं ना कहीं अपने आप को उसका रिप्रेजेंटेटिव दिखा के वोट खींचने की कोशिश करते थे कास्ट के आधार पर। फिर आप देखोगे कि रिजर्वेशन की बात की जाए तो जो इंटरनल रिजर्वेशन दिया गया है बैकवर्ड क्लासेस में, उसे, उसमें से वनियार्स को 10.5% इंटरनल रिजर्वेशन देने के लिए बिल इंट्रोड्यूस किया ए आई ए डी एम के ने। तो जो 20% मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटी का कोटा है तमिलनाडु के अंदर, उसमें से 10.5% वनियार्स को देने की बात की गई। तो मतलब कास्ट के नाम पे दलित वोट्स को अपने पास खींचने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे ए आई ए डी एम के वाले। और उसके चलते आप देखो ए आई ए डी एम के के अलायंस ने कुछ कास्ट बेसिस पे वोट्स को जीता भी है। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि भले ही यहाँ पे कास्ट के बेसिस पे मोबिलाइजेशन किया, भले ही यहाँ पे धर्म के बेसिस पे मोबिलाइजेशन किया ए आई ए डी एम के और बीजेपी ने मिलके, उसके बाद भी यहाँ पे द्रविड़ मुनेत्र कज़गम जीत के आया। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि अभी भी तमिलनाडु में ये जो द्रविड़ आइडेंटिटी है, ये जो द्रविड़ कॉमन सेंस है, ये कास्ट के ऊपर और धर्म के ऊपर डोमिनेंट है। कहीं ना कहीं ये तमिलनाडु का आप कह सकते हो कि एक यूनिक पॉइंट है कि वहां पे धर्म के नाम पे सेग्रीगेशन, कास्ट के नाम पे सेग्रीगेशन उतना ज्यादा नहीं। ये बात बिल्कुल सही है दोस्तों। अगर आप Kerala की बात करो, अगर आप तमिलनाडु की बात करो, इनकी पॉलिटिक्स में धर्म को इतना बड़ा मुद्दा नहीं दिया जाता, कास्ट को फिर भी दिया जाता है, बट धर्म के नाम पे ऐसा सेग्रीगेशन नहीं है। Bengal में तो देखो गदर ही हो गया, हिंदू वर्सेस मुस्लिम कर दिया इलेक्शन को यहाँ पे, लेकिन तमिलनाडु और Kerala में उस हद तक धर्म के नाम पे लड़ाई नहीं है। ओके, फिर यहाँ पे यह भी बोला जा रहा है कि डीएमके से जीतने से हुआ यह है कि जो राज्य सरकार की ऑटोनॉमी है वो बची रहेगी। एआईएडीएमके के ऊपर लगातार इल्जाम लगाया जा रहा था कि केंद्र सरकार जो भी नियम कानून बना रही थी, स्टेप्स ले रही थी, उसको एआईएडीएमके मानता ही जा रहा था बिना अपोज किए। जैसे कि for example new education policy लेके आए, ये सेंट्रलाइज्ड है, स्टेट गवर्नमेंट्स को ये प्रॉपर ऑटोनॉमी नहीं देती, ऐसा बोला जा रहा है। National eligibility cum entrance test, जो मेडिकल एग्जामिनेशन का एंट्रेंस होता था, फार्म बिल्स की बात कर लीजिए, goods and services tax implementation की बात कर लीजिए, इन सारे मुद्दों पे एआईएडीएमके ने आंख बंद करके केंद्र सरकार का सपोर्ट किया, केंद्र सरकार के अगेंस्ट बात नहीं की। लेकिन अब डीएमके से कहीं ना कहीं एक्सपेक्ट किया जाएगा कि केंद्र सरकार जो जरूरत से ज्यादा स्टेट की ऑटोनॉमी में इंटरफेयर कर रहा है तो उसके अगेंस्ट बोलेगा डीएमके। अभी किस हद तक बोलता है ये भी देखते हैं।
तो उसके बाद अगर आप देखो तो डीएमके की जो विक्ट्री हुई है, इसको ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस की जो विक्ट्री हुई है Bengal में और लेफ्ट फ्रंट की जो विक्ट्री हुई है Kerala में, अगर उससे मिला के देखो तो आपको एक पैन इंडिया फिनोमिना देखने को मिलेगा कि इंडिया में जो प्लूरलिस्टिक इंडिया है इसको प्रिजर्व करने की बात की जा रही है। एक पर्टिकुलर पार्टी बीजेपी के ऊपर इल्जाम लगाया जा रहा है कि वो पूरे के पूरे इंडिया को कॉलोनाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। उसके रिस्पेक्ट में मल्टी प्लूरलिस्टिक सेंटिमेंट्स यहाँ पे बचे हुए हैं जो कि तीन बड़े स्टेट्स में अपोजिशन की सरकारें जीत के आई हैं। ठीक है भाई। और यहाँ पे बड़ी अच्छी बात बताई जा रही है, पहले जो डीएमके जैसी पार्टीज थी ना, इनको एंटी नेशनल बोला जाता था। ये तमिल प्रोपोगंडा की बात करते थे, द्रविडियन पॉलिटिक्स की बात करते थे और नेशनलिस्टिक आइडेंटिटी की बात नहीं करते थे। अब यहाँ पे डीएमके को कॉन्स्टिट्यूशन के प्रिंसिपल्स को बचाते हुए नजर आ रहा है, क्योंकि बीजेपी को एक ऐसी पार्टी की तरह देखा जा रहा है जो फेडरल प्रिंसिपल्स को, फ्रीडम ऑफ स्पीच को दबा रही है। और ऐसे केसेस में जब डीएमके जीत के आती है तो कहीं ना कहीं वो कॉन्स्टिट्यूशन के फेडरल प्रिंसिपल्स को बचा रही है। तो एक ऐसी पार्टी डीएमके जैसी जिसको हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन की यूनिटी के अगेंस्ट माना गया, आज वो कॉन्स्टिट्यूशन को सेफगार्ड करती हुई नजर आ रही है, ऐसा बोला जा रहा है। क्यों? क्योंकि जो सेंटर की पार्टी है बीजेपी, वो बहुत ज्यादा आप कह सकते हो आयरन हैंड से रूल कर रही है। इस प्रकार के कुछ इल्जाम यहाँ पे लगाए जा रहे हैं। किसके ऊपर? बीजेपी के ऊपर। अब आपको मैं बता दूं कि जो तमिल पार्टीज हैं, जो द्रविडियन पार्टीज हैं, ये बहुत लंबे समय से सेंटर की पॉलिटी में एक मेजर रोल प्ले कर रही हैं। जब कांग्रेस की सरकारें बनती थी 1990 से लेके 2014 तक, तब कहीं ना कहीं वो कॉलिशन की सरकारें थी और कॉलिशन की सरकारों में तमिल पॉलिटिक्स का एक मेजर रोल था। क्योंकि जो Tamilnadu से सिलेक्टेड, जो Tamilnadu से सरकार इलेक्ट होती थी, उसके जो एमपीज होते थे वो कहीं ना कहीं कॉलिशन में एक रोल प्ले करते थे। लेकिन जब से ये बीजेपी की सरकार आई है तब से तमिल पॉलिटिक्स को बिल्कुल बैकग्राउंड में रखा गया है, द्रविडियन पॉलिटिक्स को बैकग्राउंड में रखा गया है। इनफैक्ट ऑर्गेनाइज तरीके से उसको इस इलेक्शंस में तोड़ने की कोशिश की गई है, लेकिन वो तोड़ नहीं पाए। ये बातें यहाँ बताई जा रही हैं। लेकिन अभी भी जो टास्क होगा डीएमके के सामने वो काफी मुश्किल होगा, क्योंकि देखिए बहुत ह्यूज फिस्कल बर्डन है, कोविड नाइनटीन से लड़ना है, सरकार की तरफ से, मतलब केंद्र सरकार की तरफ से पैसा कम आ रहा है, रिसोर्स मोबिलाइजेशन इस समय पे बहुत ज्यादा मुश्किल है। रीजन बीइंग धंधा पानी सब चौपट पड़ा है कोविड नाइनटीन के चलते। तो जरूरी है कि जो भी एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज हैं उनको बहुत इफेक्टिव प्रकार से इस्तेमाल किया जाए, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस और रिसोर्सेज को प्रॉपरली ऑन ग्राउंड साइंटिफिक तरीके से डिप्लॉय किया जाए, सोशल जस्टिस की बात हो, लर्निंग आउटकम्स को सुधारा जाए, जो uneven quality of higher education institution है उसको थोड़ा और इवन किया जाए, कास्ट क्लास जेंडर के आधार पर सेग्रीगेशन ना हो, इफेक्टिव गवर्नेंस हो, सोशल जस्टिस हो, इन सब चीज़ों की बात की गई। फिर डीएमके के इलेक्शन मैनिफेस्टो की भी बात की गई, उसमें उतना घुसने की जरूरत नहीं है कि डीएमके के इलेक्शन मैनिफेस्टो में क्या लिखा हुआ है। आप समझ गए हो कि हल्का फुल्का तमिल आइडेंटिटी को डिनोट कर रहा था ये आर्टिकल। बीजेपी जो द्रविडियन पॉलिटिक्स को हरा के तमिल नेशनलिज्म को हिंदू धर्म के साथ जोड़ के आगे बढ़ाना चाहती थी, द्रविडियन मूवमेंट को पीछे रखना चाहती थी, ये जो स्ट्रैटेजी है बीजेपी की, ये फेल हो चुकी है। नेक्स्ट बात करते हैं Bengal's mandate, a turning point in nationalistic politics. It was hardly a cliffhanger with the TMC tapping into the distress caused by the Narendra Modi regime. फिर से यहाँ पे भाई बीजेपी की बुराई हो रही है, अब क्या करें।
आज सारे के सारे अपोजिशन पार्टीज ऑलमोस्ट जीती गई हैं। Assam में तो भले बीजेपी जीती, बट बाकी हर जगह अपोजिशन पार्टीज जीती हैं, तो ऑब्वियस सी बात है इनकी तो तारीफ होगी, सबकी तारीफ करनी है। जब सरकार सही करे तो सरकार की बात करो, जब कोई बाकी पार्टीज जीत रही तो उनकी भी तारीफ करो। हमको सारे व्यू पॉइंट्स लेके चलने हैं। तो भाई वेस्ट Bengal में भारतीय जनता पार्टी हार गई है और तृणमूल कांग्रेस एब्सोल्यूट मेजॉरिटी से यहाँ पे जीत गए हैं। ठीक है, लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट Kerala में जीत गई है, डीएमके जीत गई है Tamilnadu में। कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी रिजाइम के अगेंस्ट लोगों का स्टेटमेंट है ये, ऐसा बोला जा रहा है। दो साल पहले की बात कर लीजिए तो Bengal में बीजेपी का वोट शेयर बहुत तेजी से बढ़ा था। 2016 के स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस में 10% वोट खींचे थे बीजेपी में, लेकिन 2019 के लोकसभा इलेक्शंस में बीजेपी ने 40% वोट खींच के 42 लोकसभा सीट्स ऑफ Bengal में 18 सीटें जीत ली। उसके चलते आज की डेट में लोकसभा में इतनी जबरदस्त मेजॉरिटी है बीजेपी की। लेकिन आप देखोगे 2021 आते आते बीजेपी की जो पॉपुलैरिटी थी वो कम थी। इनके जिस प्रकार के नियम कानून थे, जिस प्रकार से गवर्नेंस कर रहे थे, बीजेपी की पॉपुलैरिटी बहुत कम हो रही है। तो जो स्टेट वाइड वोट शेयर है बीजेपी का Bengal में 2021 में वोटिंग से पहले ही ऐसा प्रेडिक्ट किया जा रहा था 38% है। टीएमसी का जो वोट शेयर था 2019 में 43% था। इनको इन्होंने इंप्रूव करके कितना किया है, 48% किया है, ऐसा यहाँ पे बोला जा रहा है। और अभी के इलेक्शंस में बीजेपी से 10% ज्यादा वोट खींचे हैं टीएमसी में, जिसके चलते इनको टू बाई थर्ड प्लस की मेजॉरिटी मिल गई है। ज्यादातर ओपिनियन पोल और एग्जिट पोल ये बता रहे थे कि it will be a tough fight between Trinamool Congress और भारतीय जनता पार्टी, लेकिन यहाँ तृणमूल कांग्रेस यहाँ पे बहुत जबरदस्त तरीके से जीती। यहाँ पे एक और फैसेट है, बहुत सारे लोग थे जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के ऊपर इल्जाम लगा रहे थे कि election commission of India ruling party को फेवर कर रहा है, तृणमूल कांग्रेस के अगेंस्ट काम कर रहा है। यहाँ पे आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि हमारी जो election commission of India, it is a constitutional body, ये इंडिपेंडेंट तरीके से काम करती है। अगर एक लिमिट से ज्यादा इंटरफेरेंस होता तो यहाँ पे बीजेपी जीत रही होती। समझ गए? तृणमूल कांग्रेस जीती, इसका मतलब क्या है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने इंडिपेंडेंट तरीके से काम किया है। रूलिंग पार्टी एक लिमिट से ज्यादा कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज को अफेक्ट नहीं कर सकती। ठीक है भाई, आगे बात करते हैं। अब यहां पे हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो बीजेपी है ये Bengal में हारी क्यों। अगर आप बात करो दोस्तों तो एंटी इनकम्बेंसी का जो फैक्टर स्टेट गवर्नमेंट के अगेंस्ट था 2019 के लोकसभा इलेक्शन में, वही बीजेपी के अगेंस्ट आ गया 2021 के स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस में। 2019 में जब लोकसभा के इलेक्शंस हो रहे थे, कहीं ना कहीं तृणमूल कांग्रेस के जो पार्टी वर्कर्स थे उनकी गुंडागर्दी, ठीक है ना, जबरदस्ती हड़प करना, परेशान करना लोगों को, गुंडागर्दी बहुत है तृणमूल कांग्रेस की, कोई बहुत सीधी पार्टी या फिर बहुत अच्छे लोग नहीं है ना ही बीजेपी अच्छी है तो तृणमूल कांग्रेस भी कोई बहुत अच्छी नहीं है। पॉलिटिक्स में सब ऐसे ही है। तो गुंडागर्दी बहुत है Bengal में, ये बात आप जानते हो। जो Bengal में लोग रहते हैं वो खुद इस बात को बोलते हैं, और बहुत सारे लोग तो Bengal में इसलिए रहना नहीं चाहते। ओके, Bengal जो कि इतना रिच कल्चर, हमारे देश का इंडिपेंडेंस मूवमेंट Bengal से शुरू हुआ है, ठीक है, आप अगर एंशिएंट हिस्ट्री भी उठा के देख लो तो जो बिहार और Bengal के आसपास का इलाका रहा है ये हमेशा से रिच रहा है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो Bengal की पॉलिटिक्स पिछले कुछ सालों में निकल के आ रही है वो बहुत ज्यादा पोलराइज्ड है। इस प्रकार की चीजें Bengal में बहुत सारी हो रही हैं। अभी Bengal में गुंडागर्दी है देखिए, नो डाउट, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट की गुंडागर्दी के अगेंस्ट लोगों को गुस्सा था तो उन्होंने बीजेपी को वोट दिया 2019 में। लेकिन फिर बीजेपी भी कम नहीं है, उनकी भी गुंडागर्दी है, ये भी एक लिमिट से ज्यादा गुंडागर्दी करने लगे तो लोगों को समझ में आया कि नहीं भाई बीजेपी से तो भैया ये तृणमूल कांग्रेस ही ठीक है। तो 2021 में जो नरेंद्र मोदी जी आ रहे हैं, ये एंटी इनकम्बेंसी थी बीजेपी के अगेंस्ट। ये जो बीजेपी सेंटर में अपने मन से जो मन चाहे वो कर रही है, उसके अगेंस्ट एंटी इनकम्बेंसी देखने को मिली और बीजेपी का वोट शेयर यहाँ पे खतरनाक तरीके से गिरा है। कहीं ना कहीं आप देखिए कि मोदी जी का जो हैंडलिंग है कोविड नाइन्टीन के पैंडेमिक की, उसके वजह से जो सोशल और इकोनॉमिक डिस्ट्रेस आया उसकी वजह से लोग परेशान हैं। ये जो माइग्रेंट वर्कर्स है, एक बहुत बड़ा तबका माइग्रेंट वर्कर्स का Bengal से था, उन्होंने ऑब्वियसली बात है कहीं ना कहीं वोट डाला होगा बीजेपी के अगेंस्ट। फिर सेकेंड वेव ऑफ कोविड नाइन्टीन में लोग मर रहे हैं और इसके लिए रिस्पॉन्सिबल केंद्र सरकार को माना जा रहा है, न कि राज्य सरकार को। जी हाँ, लोगों के अंदर इतना दिमाग आ गया है कि second wave of Covid nineteen pandemic में जो मौतें हो रही हैं, जो प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जो ह्यूमन फियास्को डिजास्टर सामने निकल के आया है, उसके लिए राज्य सरकारों को कम रिस्पॉन्सिबल माना जा रहा है, केंद्र सरकार को सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबल माना जा रहा है। ये आप वोटिंग पैटर्न से पता कर सकते हैं। फिर बीजेपी सरकार से और बहुत सी बातों से लोग परेशान थे, नाराज थे। फार्म लॉस ले लीजिए भाई, फ्यूल के दाम बढ़ रहे हैं, केंद्र की सरकार टैक्स बढ़ाई जा रही है, बढ़ाई जा रही है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ केंद्र की सरकार ही टैक्स बढ़ा रही है, राज्य की सरकारें भी पेट्रोल डीजल के ऊपर काफी टैक्स लगा रही है। उसके बाद देखो तो पब्लिक एसेट्स बेचे जा रहे हैं, बैंकों का प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है, इंश्योरेंस कंपनीज की बात कर लीजिए, कोल माइंस की बात कर लीजिए, रेलवेज की बात कर लीजिए, इन सब का डिसइन्वेस्टमेंट हो रहा है। और ये सब बातें कहीं ना कहीं देश के लोगों को नहीं पसंद आ रही हैं। उसके चलते केंद्र सरकार के अगेंस्ट बहुत वोट पड़े हैं यहाँ पे, ये बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं। फिर एनआरसी, एनपीआर, सीएए, इनका भी इफेक्ट आया Bengal में कि भाई यहाँ पे बीजेपी पार्टी को उतने वोट्स नहीं मिले हैं, समझ गए। बहुत सी माइनॉरिटीज, ईस्ट Bengal के रिफ्यूजीज जिसमें बहुत से दलित्स भी हैं, तो हिंदू तबके के लोग हों चाहे आपके माइनॉरिटीज हों, उन्होंने भी इस एनआरसी के, एनपीआर और सिटीजनशिप अमेंडमेंट, खासकर सिटीजनशिप अमेंडमेंट, एनआरसी तो खैर Assam में है, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के मुद्दे को लेके यहाँ पे बीजेपी को वोट नहीं दिया। तो इस रिस्पेक्ट में आप कह सकते हो कि भैया केंद्र सरकार के अगेंस्ट जो गुस्सा था उसका फायदा किसको मिल गया? उसका फायदा मिल गया ममता बनर्जी जी को। मैं आपको यहाँ पे एक बात बता दूं, ममता बनर्जी जी और तृणमूल कांग्रेस से Bengal के लोग कोई बहुत ज्यादा खुश नहीं है, ठीक है ना।
ममता बनर्जी जी खुद बहुत कम्युनल पॉलिटिक्स खेलती हैं, ठीक है। टीएमसी खुद अपने आप को बहुत कम्युनल पॉलिटिक्स से इन्वॉल्व रखता है, ये बात देखिए बिल्कुल सच है। लेकिन कहीं ना कहीं उन्होंने कुछ अच्छा काम भी करने की कोशिश की है अपना वोट बेस बढ़ाने के लिए। अगर कम्युनल पॉलिटिक्स है तो कहीं ना कहीं ग्रीवेंस रिड्रेसल करने की भी कोशिश की है, आउटरीच प्रोग्राम, वेलफेयर स्कीम्स, और खासकर ये सब टीएमसी ने कब किया है? ये सब किया है जब 2019 के लोकसभा इलेक्शन में ये लोग हारे। जब ये लोग 2019 के लोकसभा इलेक्शन में हारे टीएमसी एंड ममता बनर्जी जी, तब इनको समझ में आया कि भैया लोगों के लिए काम करना पड़ेगा, नहीं तो वोट नहीं मिलेंगे। तो थोड़ा बहुत वेलफेयर स्कीम्स का भी इंपैक्ट था जो कि बनर्जी जी ने ऑन बिहाफ ऑफ टीएमसी चलवाई थी डिप्राइव्ड और मार्जिनलाइज सेक्शंस के लिए। तो कुल मिला के यहाँ पे टीएमसी ने अपने आप को सुधारने की कोशिश की, बीजेपी खतरनाक तरीके से पोलराइजिंग पॉलिटिक्स, कम्युनल पॉलिटिक्स खेल रहा था और वो चीज यहाँ पे बीजेपी के अगेंस्ट बैकफायर हो गई है। फिर जो काम बीजेपी दूसरी जगह करती है, लार्ज स्केल डिफेक्शंस करवाने की, वही चीज उन्होंने तृणमूल कांग्रेस में भी करने की कोशिश की। कुछ लीडर्स तृणमूल कांग्रेस के भी टूट के बीजेपी की तरफ गए। अभी बीजेपी ने ऐसा बोला जाता है कि Bengal में पावर खींचने के लिए सेंट्रल एजेंसीज का गलत प्रकार से प्रयोग किया। फिर जो पेंडिंग करप्शन केसेस थे तृणमूल कांग्रेस के लीडर्स के अगेंस्ट, उनको जबरदस्ती चालू करवाया। तो इस प्रकार की चीजें के चलते भी बीजेपी यहाँ पे हारी है और बीजेपी के बिहाफ पे कोई प्रॉपर बंगाली लीडर यहाँ पे खड़ा नहीं था। ये भी एक बहुत मेजर फैक्टर है। एक बंगाली लीडर जिसके साथ Bengal की आवाम अपने आप को एसोसिएट करती हो, उसका होना बहुत जरूरी है और वो तृणमूल कांग्रेस के पास था ममता बनर्जी जी के फॉर्म में, बट कहीं ना कहीं वो बीजेपी के पास नहीं था, तो बीजेपी को यहाँ पे आउटसाइडर्स की तरह देखा गया। ओके, फिर आप देखोगे कि ये जो लंबा इलेक्शन कैंपेन चला है, आठ फेजेस का इलेक्शन कैंपेन चला है, उसके चलते सेंट्रल फोर्सेस को हर जगह पे लेके आना, मासेस को दबाना। अभी हुआ ये कि पोलराइजेशन इस हद तक आगे बढ़ गया, इतना लंबा पोलराइजेशन, इतना लंबा इलेक्शन कैंपेन आठ फेजेस का, उसमें इतनी वॉलेंट टैक्टिक्स, बीजेपी के कार्यकर्ता और तृणमूल के कार्यकर्ता आपस में लगातार एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं। तो यहाँ पे जो मुस्लिम वोट्स थे ना, वो बीजेपी के अगेंस्ट कंसोलिडेट हो गया, ऐसा बोला जा रहा है। तो अनप्रेसिडेंटेड कंसोलिडेशन हुआ मुस्लिम वोट्स का, मतलब वो मुस्लिम वोट्स जो कि पहले तृणमूल कांग्रेस को मिलते भी नहीं थे, वो भी मिलने लगे यहाँ पे। आप सोचिए, मुर्शिदाबाद और मालदा जैसी जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो कि मुस्लिम मेजॉरिटी डिस्ट्रिक्ट्स हैं, यहाँ पे तृणमूल कांग्रेस पहले नहीं जीतती थी, बट इस बार तृणमूल कांग्रेस यहाँ पे जीत गई। क्यों? क्योंकि यहाँ के वोटर्स को लगा बीजेपी को जिताने से अच्छा है कि तृणमूल कांग्रेस को जिता दो। वहीं पे बीजेपी जो हिंदू वोट्स के ऊपर बैक कर रही थी वो उसको मिले नहीं। तृणमूल कांग्रेस के अगेंस्ट बीजेपी को 2019 के लोकसभा इलेक्शंस में जिन जिन लोगों ने वोट दिया, उसमें से बहुत सारे लोग रिवर्स कर गए हैं और वापस आके तृणमूल कांग्रेस को 2021 में वोट दे रहे हैं, क्योंकि उनको बीजेपी की पॉलिटिक्स नहीं पसंद आ रही है।
और फिर फाइनली यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर आप एंटी बीजेपी कंसोलिडेशन के एनालिसिस करो Bengal में तो बहुत से और मेजर पॉइंट्स निकल के आ जाएंगे, बट ऑब्वियस सी बात है इस आर्टिकल में सब कुछ नहीं लिखा जा सकता। फिर यहाँ पे बात की जाए तो एंटी बीजेपी वोट्स की जब बात की जाए तो तृणमूल कांग्रेस को ही क्यों वोट दिए जा रहे हैं, लेफ्ट फ्रंट को वोट क्यों नहीं दिए जा रहे हैं? तो लेफ्ट फ्रंट की अप्रोच में यहाँ पे बहुत फ्लॉज बनाए जा रहे हैं। लेफ्ट फ्रंट का हेड कौन था? सीपीआई माओइस्ट पार्टी, संयुक्त मोर्चा जिसने इसको बोला। अभी यहाँ पे संयुक्त मोर्चा सीपीआई एम ने कुछ बहुत गलतियां कर दी। क्या गलती करी? सबसे पहले तो इन्होंने एक इस्लामिक क्लेरिक को सपोर्ट कर दिया। अभी ये जो इस्लामिक क्लेरिक थे अब्बास सिद्दीकी, इन्होंने बड़े ही गजब गजब स्टेटमेंट्स दिए थे। नुसरत जहां करके एक वुमेन एमपी है तृणमूल कांग्रेस की, ठीक है ना, वो एक मुस्लिम लेडी है, अभी तृणमूल कांग्रेस की मेंबर है, पॉलिटिक्स ज्वाइन कर रखा है, उन्होंने इलेक्शंस भी जीत रखे हैं। अभी उनके अगेंस्ट बहुत सारे स्टेटमेंट दिए अब्बास सिद्दीकी ने। नुसरत जहां ने एक जैन पर्सन से शादी की है, तो धर्म के बाहर शादी की है, तो उनके खिलाफ फतवा इशू करने के बाद और उल्टा सीधा सुनाया नुसरत जहां को। फिर जो पेरिस में बीहेडिंग हुई थी धर्म के नाम पे, उसको यहाँ पे अब्बास सिद्दीकी ने सपोर्ट कर दिया। तो इस प्रकार की चीजें खुलेआम आप बोलने लगोगे तो ये तो तालिबानी अप्रोच को दिखाता है। तालिबान क्या करता है अफगानिस्तान में? यही तो करता है कि भाई धर्म के अगेंस्ट नहीं जाना है, कुछ बोलोगे तो काट देंगे। तो इस प्रकार की अप्रोच के लिए, इस प्रकार के थॉट प्रोसेस के लिए इंडिया जैसी कंट्री में कोई भी जगह नहीं है। तो अपने आप को अब्बास सिद्दीकी इस्लामिक क्लेरिक के साथ जोड़ के ये लेफ्ट फ्रंट ने गलती कर दी है, सीपीआईएम संयुक्त मोर्चा ने गलती कर दी, और इस गलती का खामियाजा इनको भुगतना पड़ा है। इनको यहाँ पे एक भी वोट नहीं मिला है, समझ गए। तो नॉन सेक्युलर एलिमेंट्स जैसे अब्बास सिद्दीकी को यहाँ पे सीपीआईएम लेफ्ट फ्रंट में जोड़ना 2021 में, ये बहुत बड़ी गलती थी लेफ्ट फ्रंट की Bengal में। और उसके चलते आप देखोगे कि भाई एक भी एमएलए अब वेस्ट Bengal की असेंबली में लेफ्ट फ्रंट से नहीं है, और ऐसा पहली बार हुआ है इंडिपेंडेंस से लेके आज तक। तो रिलीजियस पॉलिटिक्स अब इंडिया में नहीं चल पाएगी, तालिबानी पॉलिटिक्स अब इंडिया में नहीं चल पाएगी, ये बात यहाँ पे क्लियर हो गई है। और ये कहीं ना कहीं एक प्रोग्रेसिव अप्रोच है। मैं ये बोलूंगा कि भाई देश के लोग इतने पढ़े लिखे हैं कि वो ये बात समझ पा रहे हैं कि क्या सही है क्या गलत है, चाहे वो किसी भी कास्ट के हों, चाहे वो किसी भी धर्म के हों, ठीक है ना। अभी आप सोचिए, बहुत सारे लोग मुस्लिम मासेस के ऊपर इल्जाम लगाते हैं कि ये भाई गलत तरीके से सोचते हैं, टेररिज्म को बढ़ावा देते हैं। अगर टेररिज्म को ही बढ़ावा देना सबका ऑप्शन होता तो अब्बास सिद्दीकी के रिस्पेक्ट में यहाँ बहुत सारे वोट जीते जाते। लेकिन लोगों ने, ज्यादातर मुस्लिम्स ने तृणमूल कांग्रेस को क्यों वोट दिया? क्योंकि उनको ही पता है कि इस प्रकार की सोच सही नहीं है। लेकिन बीजेपी का पोलराइजेशन वाला एंगल किसी को पसंद नहीं आ रहा है, और उसके चलते एंटी बीजेपी के चलते तृणमूल कांग्रेस के पास वोट चले गए। ये बात है यहाँ पे। आपको पता होना चाहिए 2019 के जो लोकसभा के इलेक्शन हुए थे Bengal में ना, उसमें बहुत सारे मुस्लिम्स ने भी बीजेपी पार्टी को वोट दिया था, लेकिन अब कैसे देंगे जब इस लेवल की पोलराइजिंग पॉलिटिक्स हो रही है।
लेकिन उसके बाद भी बीजेपी ने ठीक ठाक असेंबली सीट्स जीती हैं। सत्तर से ज़्यादा असेंबली सीट्स अभी भी बीजेपी ने सीटें जीती हैं। तो मतलब ऐसा नहीं है कि state legislative assembly of Bengal में बीजेपी एग्जिस्टेंट ही नहीं है, बीजेपी एग्जिस्टेंट है, ठीक है। आगे देखते हैं कि ये पोलराइजिंग पॉलिटिक्स किस हद तक आगे जाती है। बस यही कहा जा सकता है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी राज करे, पोलराइजिंग एटमॉस्फेयर ना हो, धर्म जाति के नाम पे लड़ाई ना हो, क्योंकि उसके चलते इंडिया को ऑलरेडी पहले बहुत नुकसान हो चुका है, हम और नुकसान नहीं झेल सकते। आगे बात करते हैं, हाँ, mandate for compassionate governments, LDF regime जीत के आ चुकी है Kerala में। Left Democratic Front is has again won in Kerala. कहानी के फॉर्म में सुनिएगा, इसमें कोई भी नोट्स मैंने इंक्लूड नहीं किए। देखिए, जब भी कोई स्टेट या कंट्री डेवलप्ड होती है ना, उसकी एक खास बात होती है कि कोई भी एक पॉलिटिकल पार्टी लगातार दो इलेक्शंस नहीं जीत सकती। और Kerala के साथ कुछ ऐसा ही था। Kerala में एक बार लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट जीतती थी, एक बार यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट जीतती थी। लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट में हेड पार्टी कौन थी? Communist Party of India Marxist. United Democratic Front में हेड पार्टी कौन थी? कांग्रेस। अभी लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट के बजाय कांग्रेस के जीतने के आसार थे, बट कांग्रेस यहाँ पे नहीं जीती है। Left Democratic Front Pinarayi Vijayan ji की सरकार यहाँ पे जीत गई। भले इनके ऊपर कितने करप्शन के चार्जेस लगाए गए, उल्टे सीधे चार्जेस लगे, बट ये फिर भी यहाँ पे जीत के आए हैं। तो ये जो डिकेड्स ओल्ड ट्रेंड है कि कोई भी एक सरकार लगातार दो बार सरकार नहीं बना सकती, ये यहाँ पे टूटता हुआ नजर आया है, ठीक है ना। और भारतीय जनता पार्टी की केवल एक सीट जो कि नेमो असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी थी, वो भारतीय जनता पार्टी यहाँ पे हार चुकी है। प्री पोल सर्वे ने भी दिखाया था कि एलडीएफ यानी लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट यहाँ पे जीत सकता है और चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन जी यहाँ पे जीत गए हैं कोविड नाइनटीन के थ्रेट के बाद। अब यहाँ पे ऐसा चीफ मिनिस्टर पिनराई विजयन साहब ने क्या किया कि वो यहाँ पे फिर से जीत गए। साइक्लोन ऑक्ची आया था Kerala में, निपाह आउटब्रेक आया था Kerala में, इसको बहुत इफेक्टिवली हैंडल किया है Kerala की सरकार ने। Kerala की सरकार ने जो भी पैंडेमिक्स इनके यहाँ पे आए हैं, जो भी नेचुरल डिजास्टर्स आए हैं, उनको बहुत जबरदस्त तरीके से हैंडल किया है। अब इन कैलामिटीज और आउटब्रेक्स की जो जबरदस्त हैंडलिंग थी, उसके चलते लोगों का कॉन्फिडेंस है सरकार के अंदर, क्योंकि लोग देख रहे हैं कि देश में क्या हो रहा है और Kerala की सरकार किस प्रकार से। देखिए, Kerala में बहुत हद तक कोविड नाइनटीन फैला था, उसके बाद भी वहां की सरकार का मैनेजमेंट तगड़ा है, ठीक है। आप बाकी देश की बात कर लो, खासकर दिल्ली की बात कर लो, तो आपको पता चल जाएगा कि मैनेजमेंट कोविड नाइनटीन के रिस्पेक्ट में कितना ज्यादा जरूरी है। फिर उसके बाद अगर आप देखो तो नेचुरल कैलामिटीज के दौरान लगातार सरकारें ये कोशिश कर रही थी कि सिटीजन्स के पास बेसिक सप्लाई पहुंचती रहे। डेवलपमेंट के रियल नोशन को Kerala जैसी सरकार आगे लाने की कोशिश कर रही है। कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के समय पे डेथ रेट को बहुत हद तक कम करने की कोशिश की Kerala की सरकार ने, ह्यूमन सफरिंग को रिड्यूस करने की कोशिश की है, चाहे फाइनेंशियल एड पहुंचानी हो, चाहे मेडिकल एड पहुंचानी हो, चाहे फूड ग्रेन शॉर्टेजेस को पूरा करना हो, खाना के लिए खाना प्रोवाइड करवाना हो, ये सब कुछ Kerala में किया है।
जब निपाह फैलना शुरू हुआ था तो कंटेनमेंट और प्रिवेंशन मेजर्स को इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया था Kerala ने। अभी निपाह वायरस के समय पे Kerala सरकार को हो गई प्रैक्टिस, और जब कोविड नाइन्टीन फैलना शुरू हुआ तो कुछ हद तक Kerala की सरकार तैयार थी, क्योंकि वो ऑलरेडी निपाह वायरस के साथ डील कर चुके थे। तो कोविड नाइन्टीन की डेस्क लगाई गई सारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स पे Kerala में, बाद में डोमेस्टिक एयरपोर्ट्स पे लगाई गई। जो लोग पहले फॉरेन कंट्री गए थे और फॉरेन कंट्री से वापस आए उनको क्वारंटीन किया गया, ठीक है। सेकेंड वीक ऑफ मार्च में गैदरिंग्स को बैन कर दिया गया, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को बंद कर दिया गया, ब्रेक द चेन कैंपेन चलाया गया, सैनिटाइजेशन कैंपेन चलाया गया, कॉन्ट्रैक्ट ट्रेसिंग करी गई। जो लोग भी कोविड नाइन्टीन से इन्फेक्ट हो गए थे उनको फ्री और हाई क्वालिटी ट्रीटमेंट दिया गया। हर रेलवे स्टेशन पे एक paramedical staff member, police officer, local volunteer, कोई बाहर से आ रहा है तो उसका कोरोना का टेस्ट कराना, निगेटिव के बाद ही उसको छोड़ना, तब तक उसको क्वारंटीन करना, ये सब बहुत इफेक्टिव तरीके से किया है Kerala में। और इन सब का श्रेय पिनराई विजयन जी के साथ जो हेल्थ मिनिस्टर है Kerala की के के शैलजा, उनको भी जाता है। के के शैलजा जी जब इस बार अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी मतनूर से जीती तो जबरदस्त मार्जिन से जीती, इतना बड़ा मार्जिन जो पहले कभी देखने को नहीं मिला है। और ये बात क्या दर्शाता है? ये बात ये दर्शाता है कि के के शैलजा जी और पिनराई विजयन जी के एफर्ट्स को यहाँ पे माना गया है। तो मल्टी डायमेंशनल अप्रोचेस के साथ कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक को हराना और बाकी कैलामिटीज को हराने का काम किया Kerala में। फिर Kerala में देश का one of the best public health care system है, एक कंपैशनेट और सस्टेनेबल मॉडल है। फ्री फूड ग्रेन किट्स को अवॉइड करना ताकि कोई भूखा ना मरे, कम्युनिटी किचन्स जगह जगह पे चलवाना। पिनराई विजयन और मिसेस शैलजा समय समय पे मास मीडिया के सामने आते थे, पैंडेमिक से लोगों को बचाने की बात करते थे, स्कूल चिल्ड्रन से ध्यान देने की बात करते थे कि भाई घर में जो स्कूल चिल्ड्रन हैं उनकी पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दीजिए, उनको दबाइए मत। मेन को आप अपील करते थे कि आप वुमेन की मदद करवाइए हाउस होल्ड वर्कर्स में। फिर भाई जो माइग्रेंट वर्कर्स बाहर के देशों में Kerala के अंदर आके काम कर रहे थे उनको इग्नोर नहीं किया गया, उनको गेस्ट वर्कर माना गया, उनके लिए कैंप सेटअप किए गए, उनको खाना बांटा गया। ये सब बड़ी बातें हैं। बाकी स्टेट्स इन सब चीज़ों में Kerala से बहुत पीछे और कहीं ना कहीं Kerala में किया है। सोशल सिक्योरिटी पेंशन प्रोवाइड की गई। ओके, तो जब आप इस प्रकार का काम करते हो ना तो गोल्ड स्मगलिंग जैसे करप्शन चार्जेस आपको हरा नहीं सकते। बहुत कोशिश की गई पिनराई विजयन जी की इमेज को बिगाड़ने की, ये गोल्ड स्मगलिंग चार्जेस को लेके, बट वो बिगाड़ नहीं पाए। फिर से पिनराई विजयन जी जबरदस्त तरीके से जीत के आए और वही रहेंगे चीफ मिनिस्टर आगे आने वाले समय में। ठीक है, तो ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं कि कौन से बेसिस पे यहाँ पे लेफ्ट डेमोक्रेटिक फ्रंट जीत के आई है Kerala के अंदर। फिर चलते हैं अपने फाइनल आर्टिकल पे, second decisive shift, the National Democratic Alliance emphatic victory in Assam shows protest and poll preferences can coexist. देखिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, On paper in Assam, the Congress has identified electoral pain points well enough. Its manifesto promised non-implementation of Citizenship Amendment Act, 3 million jobs in the state, historically struggling with the employment numbers, rising the daily wage for tea garden workers, free electricity up to 200 units per households and 2000 monthly income support to all homemakers. खास बात दोस्तों यहाँ पे ये है, Assam में जो सबसे मेजर मुद्दे हैं कि भाई सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को इंप्लीमेंट मत करो, ठीक है, इंप्लीमेंट नहीं किया। तीन मिलियन जॉब्स देंगे स्टेट्स को। अभी देखिए सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट को इंप्लीमेंट ना करना ये मेजर मुद्दा क्यों है? क्योंकि Assam में वो हिंदू बांग्लादेशी जो बांग्लादेश से आके सेटल किए हैं उनको सिटीजनशिप मिल जाएगी, ये Assam के लोग नहीं चाहते, तो इस चक्कर में कांग्रेस ने बोला कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट इंप्लीमेंट नहीं करेंगे, आपको तीन मिलियन जॉब्स देंगे। Assam में अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज्यादा है, टी गार्डन वर्कर्स की डेली वेज बढ़ाएंगे, ये मेजर पॉलिटिकल मुद्दा है Assam में। 200 यूनिट्स प्रति हाउस होल्ड को फ्री की इलेक्ट्रिसिटी दी जाएगी और 2000 रुपए का मंथली इनकम सपोर्ट दिया जाएगा सारे होम मेकर्स को, प्रेफरेबली लेडीज को। इतने जबरदस्त पोल प्रोमिसेस के बाद भी यहाँ पे कांग्रेस जीत नहीं पाई है, यहाँ पे बीजेपी जीत गई है। अभी ये जो प्रोमिसेस कांग्रेस ने किए थे, इन प्रोमिसेस के आधार पे एथनिक आसामीज वोट तो कहीं ना कहीं कांग्रेस को मिलना चाहिए था। एथनिक आसामीज वोट शुरुआती ईयर्स में कांग्रेस को ही मिलता था, लेकिन बाद में धीरे धीरे करके बीजेपी ने इन एथनिक आसामीज वोट को अपनी तरफ खींचा और जनरल इलेक्शंस जब हुए 2014 के और 2016 के जब स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली इलेक्शंस हुए Assam के, तो ये सारी एथनिक आसामीज बीजेपी को वोट कर रहे थे, ना कि कांग्रेस को। अब आप समझिए यहाँ पे ये जो वोट बैंक है एथनिक आसामीज का, एथनिक आसामीज कौन है? जो सच में Assam के हैं। Assam में बहुत बड़ा तबका आसपास के स्टेट से और बांग्लादेश से आके सेटल हुआ है, बट उसके अलावा जो पहले से लोग Assam में रह रहे हैं उनको एथनिक आसामीज बोला जा रहा है। ये एथनिक आसामीज शुरू में पहले कांग्रेस को वोट देते थे, बाद में उन्होंने बीजेपी को वोट देना शुरू किया। बीजेपी को वोट देना शुरू किया और किया क्योंकि आरएसएस और उनके एफिलिएट्स ने ग्राउंड लेवल पर काम करके धीरे धीरे इन वोट्स को अपनी तरफ खींचा है। तो इस बार किसी भी हाल में कांग्रेस इन एथनिक आसामीज को अपनी तरफ खींचना चाहती थी। उसके चलते इन प्रोमिसेस के साथ कांग्रेस ने एक और काम किया। All India United Democratic Front, जो कि बदरुद्दीन अजमल की पार्टी है, इसके साथ यहाँ पे एक अलायंस बना लिया। ये All India United Democratic Front Badruddin Ajmal की जो पार्टी थी ना, ये कहीं ना कहीं आप थोड़ा बहुत मुस्लिम मोबिलाइजेशन की बात करती है, ठीक है, धर्म के नाम पे कहीं ना कहीं पार्टी मतलब देश को सेग्रीगेट करने की बात करती है, हिंदूज और मुस्लिम्स को अलग बताती है। तो All India United Democratic Front के साथ पहले कांग्रेस नहीं मिली थी, बट इस बार मिल गई, कहीं ना कहीं बीजेपी को हराना था इसलिए मिल गई। और ये भी सोचा हुआ कि भाई मुस्लिम वोट्स कहीं टूट ना जाएं, ठीक है, तो उसके चलते भी कांग्रेस और All India United Democratic Front ने अपना एक अलायंस बना लिया। लेकिन अब आप यहां पे देखोगे कि चीजें काफी बदल गई हैं।
इस बार भी अगर आप देखोगे तो बीजेपी लेड एनडीए को हरा नहीं पाए हैं। 2016 भी Assam में बीजेपी जीती थी और इस बार भी बीजेपी ही जीती है। बीजेपी को 60 सीटें मिली हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस को 29 सीट्स मिली हैं, एआईयूडीएफ को कितनी मिली है, 16 सीटें मिली हैं, Assam गण परिषद को 9 मिली हैं, बीपीएफ को 4 मिली हैं। तो कुल मिला के यहाँ पे आपकी बीजेपी प्रॉपर तरीके से जीत गई है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि सीएए अब यहाँ पे उतना बड़ा रोल प्ले नहीं कर रहा है जितना बड़ा रोल ये पहले प्ले कर रहा है। सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट एक बहुत मेजर मुद्दा था और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट एक ऐसा मुद्दा था जिसके दम पे ये बोला जा रहा था कि बीजेपी अब Assam में नहीं जीत पाएगी। लेकिन अब जिस हद तक 2019 में ये सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट एक बॉइलिंग मुद्दा था, अब ये उतना बॉइलिंग मुद्दा नहीं है, अब ये उतना हॉट बटन इशू नहीं है। अब कहीं ना कहीं रूलिंग पार्टी जो है बीजेपी की, वो हिंदू नेशनलिज्म को आसामी सब नेशनलिज्म के साथ मिला के अपना पॉलिटिकल गेन पा रही है, ऐसा ऑथर यहाँ पे बोलने की कोशिश कर रहा है। मतलब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के दम पे ये जो बीजेपी को हराने वाली बात है वो यहाँ नहीं हो पाई है। 1971 इमिग्रेंट क्राइसिस के बाद जो सेक्युलर लेंस था आसामीज एथनिसिटी को प्रमोट करने का, वो चला गया है। क्या मतलब है भाई? 1971 में जब बांग्लादेश बना तब बांग्लादेश की तरफ से बहुत सारे लोग इंडिया के अंदर आ गए। तभी जो बहुत सारे लोग इंडिया के अंदर आए थे इसमें हिंदूज और मुस्लिम्स दोनों थे। एथनिक आसामीज ये बोलते हैं कि इन बांग्लादेशी को आसामी से निकालो, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुस्लिम हो। यहाँ पे बीजेपी सीएए के थ्रू क्या हो रही है कि हिंदूज को सिटीजनशिप देने की बात कर रही है और मुस्लिम्स को हटाने की बात कर रही है। लेकिन कहीं ना कहीं Assam एथनिक लोग सीएए के अगेंस्ट रजिस्ट्रेशन करके क्या बोल रहे थे कि नहीं भाई, जो Assam का नहीं है उसको बाहर निकालो, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुस्लिम हो। अभी ऐसे केसेस में जो बीजेपी का जूनियर पार्टनर है Assam गण परिषद, पहले तो वो रीजनलिज्म का टॉर्च बैरियर बन के बना हुआ था, Assam एजिटेशन में वो बीजेपी के अगेंस्ट खड़ा था, सीएए के अगेंस्ट खड़ा था, लेकिन अब कहीं ना कहीं नए जो पॉलिटिकल डेवलपमेंट निकल के आ रहे हैं वहां पे Assam गण परिषद बीजेपी के साथ मिलके ही सरकार बना रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो आसामीज नेशनलिज्म थी वो बीजेपी की हिंदू नेशनलिज्म के अंदर दबती हुई नजर आ रही है। उसके बाद अगर आप बात करो कुछ पार्टीज जो कि 2019 के एंटी सीएए प्रोटेस्ट से निकली हैं, जैसे कि Assam जातीय परिषद और राजाय दौर, इनकी अगर आप बात करो तो ये कुछ ज्यादा वोट वहां पे जीत नहीं पाई है। जो हाई एथनिक आसामीज कंसंट्रेशन है इन इलाकों में भी Assam जातीय परिषद और राजौर दल जैसी पार्टी बहुत ज्यादा नहीं जीत पाई है। और ज्यादातर आप देखोगे जो रूलिंग अलायंस है किसकी किसकी, बीजेपी की और Assam गण परिषद की, वही वोट खींच के ले गए हैं अपने पास। और यहां पे एक और बात बोली गई है, कांग्रेस और एआईयूडीएफ का जो गठबंधन बना है ना, इसने ना कांग्रेस का भला किया ना एआईयूडीएफ का भला किया, कहीं ना कहीं इन दोनों को पीछे ढकेल दिया। अगर आप बात करो तो लास्ट 2016 के इलेक्शंस की बात की जाए तो कंबाइंड जो वोट शेयर था AIUDF का और कांग्रेस का 2016 के असेंबली इलेक्शंस में आसाम में, वो बीजेपी और आसाम गण परिषद से ज्यादा था। एक बार आप यहाँ पे इस पर्टिकुलर चार्ट को देखो तो चीज आपको समझ में आएगी। यहाँ पे देखिए, ये 2016 के आसाम लेजिस्लेटिव इलेक्शंस की पिक्चर मैं आपको दिखा रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी को वोट मिले 29.5% और इन्होंने सीटें जीती 60। आसाम गण परिषद को वोट मिले 8.1% और सीटें जीती 14। तो सीटें जीती 74 और वोट कितना मिला है? लगभग 37.6%। ठीक है भाई, वहीं पे नीचे आ जाइए इंडियन नेशनल कांग्रेस पे। इंडियन नेशनल कांग्रेस को वोट मिले हैं 30.9%, सीटें जीती हैं 26। उसके बाद All India United Democratic Front को वोट मिले हैं 13%, सीटें जीती हैं 13। तो अब आप यहाँ पे वोटिंग को जोड़ दो, इंडियन नेशनल कांग्रेस को 31%, All India United Democratic Front को 13%, तो 43 से ले 43% लगभग या 44% लगभग यहाँ पे वोट मिले हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस को और All India United Democratic Front को, और 37% लगभग मिले हैं भारतीय जनता पार्टी और असम गण परिषद को। तो यही बोला जा रहा है कि 2016 के असेंबली इलेक्शंस में जब बीजेपी और आसाम गण परिषद का आप कह सकते हो गठबंधन था, उस समय पे कांग्रेस ने अलग कंटेस्ट किया था, AIUDF ने अलग कंटेस्ट किया था, और इन दोनों के जो वोट शेयर्स थे वो वोट शेयर इन दोनों के बीजेपी और आसाम गण परिषद से ज्यादा थे। लेकिन इस बार जब कांग्रेस और AIUDF जब मिल गई ना, तो कंफ्यूजन हो गया, और कंफ्यूजन के चलते इस बार इनका वोट शेयर भी बीजेपी और AGP के नीचे गिर गया है। उसका एक और रीजन है, जब AIUDF ने कांग्रेस के साथ गठबंधन बनाया तो जो हिंदू लोग थे, ऐसा बोला जाता है आसाम के, वो इस बात से डर गए कि जो मिस्टर अजमल हैं, जो कि AIUDF के चीफ हैं, ये चीफ मिनिस्टर बन जाएंगे आसाम के, और ये चीज बहुत से लोग नहीं चाहते आसाम में। ठीक है, कहीं ना कहीं इनको आप कह सकते हो कि कम्युनल पॉलिटिक्स से मैच किया जाता है AIUDF के लीडर मिस्टर अजमल को। उस रिस्पेक्ट में भी कांग्रेस को जो पहले थोड़े बहुत वोट मिलते थे वो मिले नहीं, और उसके चलते यहाँ पे बीजेपी और आसाम गण परिषद जीत गया। तो ये मुद्दा है, लेकिन इस बेसिस पे आप कह सकते हो कि BJP is victorious in Assam. तो बीजेपी की जो विक्ट्री रैली है वो आसाम में तो चली है, बाकी तीन स्टेट से बीजेपी बाहर हो गई। तो ये था एनालिसिस दोस्तों। इलेक्शन से ही आज का एडिटोरियल भरा है और इलेक्शन से ही आज का करंट अफेयर्स भी भरा होगा। Thank you for watching friends. अगर आपको वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करिएगा। Good bye.